कौन दोस्तों, कैसे हो यार आप लोग? इस वीडियो में तुम्हें काफी सारी कमाल की anime अपडेट्स देखने को मिलेगी, जिसे सुनने के बाद तुम लोग काफी ज्यादा खुश हो जाओगे। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे naruto के बारे में, demon slayer के बारे में, Spy x Family के मूवी के बारे में, डिटेक्टिव कॉनन के बारे में, पोकेमॉन के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, स्टार्ट से एंड तक देखना। तो चलो anime अपडेट्स देना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डिटेक्टिव कॉनन फैंस के बारे में, क्योंकि ETV बाल भारत वालों ने इंस्टा के ऊपर अपना एक पोस्ट डाला है जहां उन्होंने बता दिया कि वो डिटेक्टिव कॉनन को वापस ला रहे हैं। अभी रिसेंट के वीडियो में ही मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे comment में पूछा कि डिटेक्टिव कॉनन के नए एपिसोड कब आएंगे, एंड फाइनली देखो ETV बाल भारत वालों ने खुद बता दिया कि डिटेक्टिव कॉनन के नए एपिसोड ETV बाल भारत पर बहुत जल्द आएंगे। अभी के लिए तो कमिंग सून दिखा रहे हैं, बहुत जल्द रिलीज डेट एंड प्रोमो भी हमें देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अगली अपडेट की बात करें तो ये पोकेमॉन फैंस वालों के लिए होने वाली है। तो जैसे पोकेमॉन में ऐश एंड पिकाचू के जो लास्ट एपिसोड्स थे, थर्टीन एपिसोड जो उनके ऊपर स्पेशल एपिसोड बनाए गए थे, वो हिंदी डब में पोकेमॉन एशिया पर आ रहा था। तो पोकेमॉन एशिया के लास्ट के जो फोर एपिसोड बचे हैं, उन्होंने ऐसा बताया है कि वो ये फोर एपिसोड पर डे लाने वाले हैं, मतलब ट्वेल्व जुलाई से लेकर सिक्सटीन जुलाई तक तुम्हें लास्ट एपिसोड देखने को मिल जाएगा। एंड इसके बाद ऐश एंड पिकाचू का टाटा गुड बाय कर सकते हो तुम लोग। एंड बात करें सुपर हंगामा की, तो वहां पर भी पोकेमॉन एक्स वाई जी की सीरीज एंड हो चुकी है। एंड लास्ट एपिसोड का पोकेमॉन फैंस को जितना वेट था भाई, डिज्नी इंडिया ने हक दिया उसके ऊपर, क्योंकि लास्ट वाला सीन तुम सबको याद है, सरीना और ऐश का वो एलिवेटर वाला सीन, उसको भाई उन्होंने सेंसर कर दिया, बोले तो कट कर दिया भाई। मतलब सेरीना को एलिवेटर पर वापस चढ़ते हुए दिखाया ही नहीं गया, वो सीन काट दिया मेरे भाई, पूरा दिल के अरमान तोड़ दिए भाई डिज्नी इंडिया ने। मैं क्या बोलूं यार, वो कितना आइकॉनिक सीन है पोकेमॉन का। मैं डिज्नी इंडिया को हेट तो करता हूं भाई इस चीज के लिए, बट अब कुछ बोल भी नहीं सकते। अगली अपडेट की बात करते हैं जो कि Spy x Family के मूवी की तरफ से है। भाई Spy x Family की मूवी कोड व्हाइट वो हिंदी डब होने वाली है मेरे भाई, म्यूज एशिया वाले उसको हिंदी डब करेंगे। अभी के लिए ऐसी लीक्स आई है, ये कोई कंफर्मेशन नहीं है। Spy x Family की मूवी कोड व्हाइट अभी रिसेंट में रिलीज होने वाली है नाइनटीन जुलाई को, एंड अभी तो नहीं आएगा उसका हिंदी डब, हिंदी डब हमें आगे जाकर देखने को मिल सकता है और म्यूज एशिया वालों की हिंदी डब होने वाली है। ऐसी लीक्स आई है, कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये लीक ज्यादातर सच होते हैं। इसके बाद अगली अपडेट की बात करें तो अगली अपडेट है demon slayer की तरफ से। तो demon slayer के पूरे सीजन की रेटिंग बोले तो सीजन फोर की जो रेटिंग है वो आईजीएन वालों की तरफ से आ चुकी है। एंड तुम लोग गेस करो भाई, आईजीएन वालों ने कितनी रेटिंग दी होगी demon slayer के सीजन फोर को? थ्री आउट ऑफ टेन। मतलब उनके हिसाब से ये सीजन पूरा ट्रैश है। I think मुझे लगता है एपिसोड वन से लेकर एपिसोड सेवन तक देखने के बाद आईजीएन वालों ने ये रेटिंग दे दी थी। वो लोग लास्ट का एपिसोड देखना ही भूल गए, क्योंकि लास्ट के एपिसोड में जो कांड हुआ है ना यार, वो आईजीएन देखती ना तो इसको रेटिंग आठ या नौ तक तो दे ही देती। demon slayer फैंस भाई इससे काफी ज्यादा गुस्सा है भाई, मतलब टेन आउट ऑफ थ्री की रेटिंग मतलब एकदम ही ट्रैश बोल दिया इस सीजन को, जो कि था नहीं भाई। अपने से जो एक्स्ट्रा सीन्स ऐड किए थे अनफुटेबल स्टूडियो ने, वो काफी ज्यादा पसंद आए फैंस को, किसी को भी लगा ही नहीं कि वो फिलर थे। तो भाई रेटिंग तो गलत दी गई है, मुझे भी ऐसा ही लगता है। मैं तुम्हारे साथ हूँ demon slayer फैंस। अब इसके बाद अगली अपडेट की बात करते हैं तो ये अपडेट है naruto की तरफ से। देखो Naruto Shippuden का कोलैबोरेशन होने वाला है फ्री फायर के साथ एंड ये कोलैबोरेशन हमें अगले साल देखने को मिल सकता है। इससे पहले फ्री फायर वालों ने demon slayer के साथ भी कोलैब किया था एंड इससे कुछ टाइम पहले naruto के साथ भी कोलैब किया था एंड अभी वापस से naruto shippuden के साथ कोलैब कर रहे हैं। तो ये कोलैबोरेशन अगले साल देखने को मिल सकता है। तो फ्री फायर खेलने वालों के लिए ये काफी अच्छी अपडेट है। Naruto Shippuden के वर्जन में वो लोग फ्री फायर खेलने को मिलेगा। एंड मैं तुमसे यही बोलूंगा, अगर साकुरा नाम की कैरेक्टर दिखे तो उसे उठा के डस्टबिन में फेंक देना। जो को साइड करते हैं। लास्ट में जाते जाते तुम्हें बोनस के तौर पर मैं तुम्हें आन्या और स्टूडियो घिबली का एक नया एक्शन फिगर दिखा देता हूँ, जो कि देखने में काफी ज्यादा क्यूट लग रहा है। तो वीडियो अगर पसंद आई होगी तो उसको लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूँ आप सबसे बस ऐसे ही अगली वीडियो में। सो तब तक के लिए take care, good bye and sayonara.